Hello students, AKS LAW CLASSES में आपका स्वागत है। आज हम लाए हैं आपके लिए भारत का संविधान part-2। तो ये भाग नागरिकता से संबंधित है और इसमें अनुच्छेद 5 से लेकर के 11 तक दिया गया है। तो अनुच्छेद 5, संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता। इस संविधान के प्रारंभ पर प्रत्येक व्यक्ति जिसका भारत के राज्य क्षेत्र में अधिवास है और खंड ए जो भारत के राज्य क्षेत्र में जन्मा था या खंड बी जिसके माता या पिता में से कोई भारत के राज्य क्षेत्र में जन्मा था या खंड सी जो ऐसे प्रारंभ से ठीक पहले कम से कम 5 वर्ष तक भारत के राज्य क्षेत्र में मामूली तौर से निवासी रहा है, भारत का नागरिक होगा। अनुच्छेद 6, पाकिस्तान से भारत को माइग्रेशन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार। अनुच्छेद 5 में किसी बात के होते हुए भी कोई व्यक्ति जिसने ऐसे राज्य क्षेत्र से जो इस समय पाकिस्तान के अंतर्गत है भारत के राज्य क्षेत्र को माइग्रेशन किया है, इस संविधान के प्रारंभ पर भारत का नागरिक समझा जाएगा। तो इसका खंड ए, यदि वह अथवा उसके माता या पिता में से कोई अथवा उसके पितामह या पितामही या मातामह या मातामही में से कोई मूल रूप से या यथा अधिनियमित भारत शासन अधिनियम 1935 में परिभाषित भारत में जन्मा था और खंड बी का क्लॉज फर्स्ट, जबकि वह व्यक्ति ऐसा है जिसने 19 जुलाई 1948 से पहले इस प्रकार माइग्रेशन किया है, तब यदि वह अपने माइग्रेशन की तारीख से भारत के राज्य क्षेत्र में मामूली तौर से निवासी रहा है या इस अनुच्छेद के खंड बी के क्लॉज सेकंड, जब कोई व्यक्ति ऐसा है जिसने 19 जुलाई 1948 को या उसके पश्चात इस प्रकार माइग्रेशन किया है, तब यदि वह नागरिकता प्राप्ति के लिए भारत डोमिनियन की सरकार द्वारा विहित प्रारूप से और उसके द्वारा इस संविधान के प्रारंभ से पहले ऐसे अधिकारी को जिसे उस सरकार ने इस प्रयोजन के लिए नियुक्त किया है, आवेदन किए जाने पर उस अधिकारी द्वारा भारत का नागरिक रजिस्ट्रीकृत कर लिया गया है। अनुच्छेद 7 में पाकिस्तान को माइग्रेशन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार के संबंध में बताया गया है। अनुच्छेद 8 में भारत के बाहर रहने वाले भारतीय उद्भव के कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार के संबंध में बताया गया है। अनुच्छेद 9 में विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने वाले व्यक्तियों का नागरिक न होना के संबंध में बताया गया है।
अनुच्छेद 10 में नागरिकता के अधिकारों का बना रहना के संबंध में बताया गया है। अनुच्छेद 11 में संसद द्वारा नागरिकता के अधिकार का विधि द्वारा विनियमन किया जाना के संबंध में व्यवस्था की गई है। तो ये भाग दो पूरा हुआ। अब हम आगे आपके लिए लाएंगे भाग तीन। आपको हमारा वीडियो अवश्य पसंद आया होगा। आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।